हेलो व्यूअर्स, आप सब कैसे हो? उम्मीद है आप सब अच्छे हो। व्यूअर्स, आप सबको आशा IDEAL COOKING में स्वागत है। आज भी हम दूसरे दिन की तरह एक रेसिपी के साथ आई हूँ। वो रेसिपी है एग रोल की रेसिपी और बहुत ही चटपटा और झटपट बनने वाला रेसिपी है। तो चलिए रेसिपी शुरू करती हूँ। एग रोल बनाने के लिए पहले हम आटा गूंद लेंगे। तो यहाँ पर हमने दो कप मैदा लिया और उसी में हम स्वाद अनुसार नमक भी मिलाएँगे। तो स्वाद अनुसार नमक भी हम उसमें डाल दिया और उसमें डाल देंगे तेल। चाय के चम्मच से हम इसी तरह तेल डाल देंगे चार चम्मच। तो हमने तेल डाल दिया और इन तेल और आटा को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसी तरह हमने मिला लिया। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा कर पानी डाल देंगे और आटा को हम गूंद लेंगे। आटा में हम इसलिए तेल डाला, हमारा पराठा जो बनेगा वो बहुत ही सॉफ्ट पराठा बनके तैयार होंगे, तो इसीलिए हम उसमें तेल डाल दिया। तो इसी तरह हम गूंदते रहेंगे आटा को जब तक ये सॉफ्ट डो ना बने तब तक हम इसे गूंदते रहेंगे। तो हमने इसी तरह चार पाँच मिनट तक गूंद लिया। आटा सॉफ्ट बन के तैयार हुए। अब हम इसे ढककर एक साइड में दस मिनट के लिए रखेंगे। दस मिनट बाद इन आटा को फिर से थोड़ा हम गूंद लेंगे इसी तरह। तो हमने गूंद लिया। अब हम लोयों के आकार में कट लेंगे इसी तरह। तो हम तीन एग रोल बनाएँगे, तो इसीलिए हम तीन लोई काट लेंगे। इन बाउल को हम एक साइड में रखेंगे और उसी में से एक लोई उठाकर हाथ में लेकर उसका पेड़ा बनाएँगे और इन पेड़ा को हम बेल लेंगे बेलन से। तो थोड़े हम सूखे मैदा भी लगा लिया उसमें और इसी तरह हम बेल कर इसका एक रोटी बना लेंगे। तो इसी तरह हमने एक रोटी बना लिया और बाकी रोटी भी हम इसी तरह बना लेंगे। तो इसी तरह हम सारे रोटी बना लिया। अब हम इसे सेक लेंगे। हमारी तवे भी गर्म हो गया। अब हम इसे सेक लेंगे। तो रोटी डाल दिया। एक मिनट एक तरफ सेकने के बाद हम इसे पलट देंगे इसी तरह। दूसरी साइड में भी एक मिनट सेकने के बाद हम इसी तरह पलट दिया और इसे हम चम्मच के मदद से इसी तरह से हम दबा दबा कर सेकेंगे और इसी तरह हिलाएँगे। जिस तरह से हम रोटी पराठा सेकती हूँ उसी तरह हम सेक लेंगे। अच्छी तरह से हमें सेकना है। तो इसी तरह हम सेक लेती हूँ और उसमें हम तेल लगा लेंगे।
तो हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। तो तेल डाल दिया और इसी तरह हम मिला लेंगे चम्मच के मदद से। तो हमने मिलाया इसी तरह और पलट भी देंगे। तो ये नॉन स्टिक की पैन है, इसीलिए दो चम्मच तेल ही काफ़ी है और दूसरे साइड में हमें डालना नहीं पड़ेगा, वही दो चम्मच से काफ़ी है। तो इसे हम पलट पलट कर सेक लेंगे। तो पराठा हमारा सेक गई अच्छी तरह से। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए अच्छी तरह से सिकाई हो गई पराठा की। तो हम इसे निकाल लेंगे। तो निकाल लिया। दूसरी पराठा भी हम इसी तरह सेक लेंगे। तो इसी तरह हमने सारी पराठा सेक लेंगे। तो हमने सारी पराठा सेक लिया। अब हम अंडा की लेयर बिठा देंगे इन पराठा के ऊपर। एग रोल है तो एग तो डालना ही पड़ेगा, इसीलिए हमने एक अंडा ले लिया, उसे हम तोड़कर इन कटोरी में डाल देंगे। तो हमने एक अंडा तोड़ कर डाल दिया और उसमें स्वाद अनुसार नमक भी हम डाल देंगे और अंडे और नमक को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। और तवे पे हम थोड़ा तेल डाल देंगे। तेल डाल दिया, अब हम इन अंडे को भी डाल देंगे। तो अंडा भी हमने डाल दिया और इन अंडे को हम चारों ओर एक समान कर कर फैला देंगे इसी तरह। तो हमने फैला दिया। अंडा आधी पकी हुई है, देखिए। अब हम उसके ऊपर एक पराठा डालेंगे इसी तरह। जब तक अंडे अच्छी तरह से नहीं पके तब तक ये गैस के ऊपर इसी तरह मीडियम फ्लेम में हम चम्मच के मदद से इसी तरह दबा दबा कर सेकेंगे। तो इसी तरह हम सेक लेंगे। गैस की फ्लेम हमने मीडियम कर दी। तो अच्छी तरह से सेक गई। देखिए कलर भी कितना सुंदर आई। तो निकाल लेंगे इसे। तो दूसरी भी हम इसी तरह से सेक लेंगे और तीसरी भी हम सेक लेंगे।
तो सारे हमने सेक लिया और उसी पैन में थोड़ा तेल डाल देंगे। जो वेजिटेबल हम डाल देंगे, वही वेजिटेबल के थोड़ा हम भुनाई कर लेंगे एक मिनट के करीब हाई फ्लेम में। तो उसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च पहले। शिमला मिर्च को पतले पतले लंबाई में काट लिया और एक प्याज को हम लंबाई में पतले पतले काट लिया और उसमें गाजर भी हमने एक ग्रेट कर लिया, ग्रेट किया हुआ गाजर भी डाल दिया। और इन तीनों वेजिटेबल को हम भून लेंगे एक मिनट के करीब। गैस की फ्लेम हमने हाई रखी तो इसी तरह हम भूनते रहेंगे और इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो नमक हमने डाल दिया और हम उसमें डाल देंगे चाट मसाला पाउडर। बहुत ही चटपटा बनके तैयार होती है ये मसाला डालने में, तो ज़रूर आप भी डालिए, नहीं है तो नहीं डालना, लेकिन है तो ज़रूर डालिए। बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट बनके तैयार होती है। अब हम मिलाएंगे सॉस। सॉस हम इसी समय मिलाएंगे, बाद में हम नहीं मिलाएंगे। हमने यहाँ पर डाल दिया एक चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस और दो चम्मच हम डाल देंगे टोमेटो केचप। तो एक बार ही हम सॉस मिलाएंगे, दूसरी बार नहीं मिलाएंगे। हमने गैस बंद कर दिया और इसी तरह सॉस के साथ इन सब्जियों को मिला रही हूँ। तो सब्जी को हम इसी तरह मिला लिया और उसमें हम डाल देंगे खीरा। एक खीरा को हमने कद्दूकस करके रखी तो वही खीरा हम उसमें डाल देंगे। तो हमने डाल दिया और इसे भी हम इन सब्जियों के साथ मिला लेंगे और उसमें हम डाल देंगे आधा नींबू की जूस। हमने आधा नींबू काट के रखी हुए है, उसके जूस हम निचोड़ कर डाल देंगे। तो इसी तरह हम नींबू की जूस भी निचोड़ दिया और उसी के साथ सब्जी के साथ हम नींबू की जूस को भी मिला लेंगे। तो बहुत ही चटपटा बनके तैयार हुए हमारा स्टफिंग। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, वही खीरा की प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो हमने निकाल लिया इसी तरह। तो अब हम रोल तैयार कर लेंगे। इन वेजिटेबल को हम चम्मच के मदद से इसी तरह फैला देंगे एक साइड में। तो हमने फैला दिया। अब हम इसे इसी तरह पकड़ कर इसे हम रोल कर लेंगे।
तो कितना आसानी से बन गई एग रोल हमारी। तो घर में रहने वाले अवेलेबल चीज़ों से हम ये एग रोल बना सकती हूँ और इसका स्वाद भी ले सकती हूँ। ज़रूरी नहीं है हमने जो जो वेजिटेबल डाली वो आप भी डालिए। आपको जो पसंद है वही वेजिटेबल आप लीजिए और उसका आप स्टफिंग बनाइए और उसी से आप एग रोल भी बना लीजिए। और हर घर में अंडा अवेलेबल रहती है, वेजिटेबल भी अवेलेबल रहती है, तो आप आसानी से ये रेसिपी बना सकती हो। तो ज़रूर आप इसे एक बार बनाइए और इसका स्वाद लीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होती है। देखने में भी जितना लाजवाब है, खाने में भी उतना लाजवाब है। आप बनाइए और इसका स्वाद अपने फैमिली के साथ लीजिए। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो के साथ और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।